स्वागत थे सभी दर्शकों का गिलोला स्राउस्ती न्यूज चैनल में अगर आप लोगों ने पितिक चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो लाल बटन दबा कर चैनल को सस्क्राइब कर ले साथी साथ बिल आइकन दबा ले ताकि सभी ख़बरों की नोटिफिकेसन आपको मि ख़बर उत्तर प्रदीश की जनपस राउस्ती के गिलोला थाना छेत्र अंतरगत से है जहां हरिहरपुर के राप्ती डैम के पास एक अग्यात व्यक्त की लास्ट देखी गई है ग्रामीरों के द्वारा और उनके द्वारा तुरन डायलेक्स उबारा को सूचना दी गई है मौके पर पहुची डायलेक्स उबारा की टीम ने इस्थानियों पुलिस को सूचना दी गई है हाला कि अभी पूरी तरीके से लास्ट डैम में दवी हुई है लास्ट का सिर्फ पैर और एक हाथ बाहर दिखाई दे रहा है जो अभी हम आपको तस्वीरों में दिखाएंगे और वहाँ पर काफी संक्या में गरामीरों की भीन एकटा हो गई है और गिलोला पुलिस भी मौके पर पहुच चुकी है और ये अंदाजा लगाया जा रहा है कि कल जो एक युवक राती सरीव नहर में युवक ने छलांग लगाई थी दिकवली गाउं के रहने वाले बीज नहीं की लास है लेकिन एक अनुमान लगाया जा रहा है अभी कुस देर के बाद जब डैम को खोला जाएगा जब लास बाहर निकलेगी तो हम आपको जरूर बताएंगे कि ये लास किसकी थी ये बीजय कुमार की लास ही या किसी अन्यव्यक्त की लास है अब तक के लिए ब देखते रहे ये गिलोला स्रावस्तिने हुज